नमस्कार, आप सभी को स्वागत करता हूँ गुरुकुल the awesome knowledge channel में। आशा कर रहा हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे और आप लोग की आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही होगी। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी लोग इस चैनल को बहुत सारा प्रेम दे रहे हैं, वीडियो को शेयर कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं। मैं भी देख भी रहा हूँ बहुत सारे भारत को छोड़ के, हमारी प्यारी भारत माँ को छोड़ के बाकी देश जो है उनमें भी बहुत सारे व्यूज़ आ रहे हैं, बहुत सारे सपोर्ट आ रहे हैं। मैं देख रहा हूँ सिडनी से, हांगकांग से, बहुत सारे ऐसे जगह है जहाँ पे हमारी वीडियो को देखा जा रहा है, साधना को किया जा रहा है। ये बहुत उत्तम बात है। और मैं एक बात कहूँगा, इससे भी ज़्यादा जो Rudrachandika चैनल है उसमें सबसे ज़्यादा जो सब्सक्राइबर है वो विदेशी हैं, यानी बाहर में जो, हालांकि सनातन धर्म की प्रचार जो है पूरी दुनिया में हो रही है गुरुकुल चैनल के माध्यम से और Rudrachandika के माध्यम से। और एक ही बात बहुत सुंदर बात है कि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लोग शेयर कर रहे हैं, ये मुझे बहुत आनंदित कर रहा है। चलिए आज से लेके मैं एक दो वीडियो बना सकता हूँ एक कवच रहस्य के बारे में। Kavach Path का रहस्य क्या है, ये Kavach Path का रहस्य कब पढ़ना चाहिए, कैसे लगाते हैं, उसके बाद मैं कभी दूसरे वीडियो में बनाऊंगा कि इसके जो फ़ायदे होते हैं क्या होता है, किस परिस्थिति में Kavach Path खंडन हो जाता है, Kavach Path कवच पाठ लगा Kavach Path करने से पहले कुछ सावधानी को ज़रूर बरतना चाहिए। मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा कि क्या क्या इस प्रकार से चीज़, ये बहुत गूढ़ रहस्य मैं देने वाला हूँ, आप इस विषय को पूरा जानिएगा। और अगर होगा तो वीडियो को अभी ही लाइक कर दीजिए और वीडियो को शेयर करने के लिए आप जो है लिंक को अभी से ही कॉपी करके रखिए, या फिर आप जैसे भी शेयर करते हैं आप शेयर करिए। देखिए बात ऐसी है कि कवच क्या है, Kavach Path क्या है, इसके बारे में शत प्रतिशत बहुत सारे लोगों को पता है। इसके बारे में कोई बहुत ज़्यादा आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि क्या है क्या नहीं। पर मैं उन विषय पर चर्चा करने वाला हूं जिस विषय के बारे में आप बहुत दिनों से जानना चाहते हैं कि Kavach Path का वास्तविक रहस्य क्या है। हम माता को माँ के रूप में पूजा कर रहे हैं तो Kavach Path करने की क्या आवश्यकता है? क्या माँ हमारी रक्षा नहीं करेंगे? बाबा हमारी रक्षा नहीं करेंगे? क्या हनुमान जी हमारा रक्षा नहीं करेंगे? तो Kavach Path की आवश्यकता क्यों है? सर्वप्रथम मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। महारुद्र सेवक यूट्यूब से आने यूट्यूब में आने से पहले भी ये सारे Kavach Path थे और आज भी हैं और कल भी रहेंगे। ना जाने कितने हजारों साल से ये सारे विद्याएं लोगों को पता है। मैं कोई एक प्रथम व्यक्ति नहीं हूँ जो आपके समक्ष ये इस चीज़ को उजागर कर रहा हूँ। इससे पहले भी बहुत सारे लोगों ने इस विषय के बारे में बताए होंगे, चाहे वो यूट्यूब के माध्यम से हो, अपने ब्लॉग पोस्ट के माध्यम से हो या फिर किसी भी माध्यम से हो।
देखिए, सर्वप्रथम आपको इस बात को जानने की आवश्यकता नहीं है कि मैं क्या बोल रहा हूँ, सुन लीजिए, पर एक इस, इस इसमें इतना सोचने की आवश्यकता नहीं है कि आचार्य जी जो कह रहे हैं ये सत्य है नहीं है। आप एक बात उठा लीजिए, सर्व प्रचलित हर जगह में प्रचलित होता है, हर कोई इसके बारे में जानता है, वो होता है माता भगवती की जो Durga Saptashati का पाठ। ये गुरु शिष्य परंपरा से भी आते हैं, कोई लोग अपने भक्तिभाव से उसकी हिंदी अनुवाद भी पढ़ते हैं, उड़िया अनुवाद भी पढ़ते हैं, बंगाली अनुवाद भी पढ़ते हैं और उसकी जो पूजा पाठ करते हैं। इसमें अगर आप देखेंगे, मेरे पास भी कुछ कुछ ऐसे पुस्तक हैं, मेरे पास कुछ कुछ ऐसे हैं जिसमें उड़िया में जो संस्कृत जो संस्कृत का श्लोक है उसको उड़िया में लिखा गया है और उसके उसके बाद उसके बाद उसको अनुवादित किया गया है उड़िया में। और आप बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कहते हैं कि हमें तो बस Durga Saptashati पाठ करना है, हमें इस इस बाकी चीज़ों का कोई पाठ नहीं करना है तो चलेगा। लेकिन मैं आप सभी को एक बात कहना चाहूँगा कि उसको पाठंग उस पाठ के अंतर्गत, उस पाठ के अंग प्रधान, उस पाठ के अंग विशेष में कवच, अर्गला, किलक को क्यों रखा गया है, इस बात को समझने की आवश्यकता है। वीडियो को जरूर लाइक करिएगा। देखिए, इस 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 ये जो चीज़ है, ये जो चीज़ है कि मैं वीडियो को लाइक करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि दो मिनट देखते हैं, फिर पाँच मिनट देखते हैं, सात मिनट देखते हैं, तो उसमें बीच बीच में स्किप कर जाते हैं। उसमें आपकी हानि है, मेरी कोई हानि नहीं है। अगर आप लाइक करें ना करें तो वो कोई बात नहीं है, ये आपकी इच्छा है। पर वीडियो को मैं जानता हूँ कि आपकी कॉन्सेंट्रेशन बनी रहे और आप वीडियो को पूरी तरह से देखें और पूरी तरह से समझें। देखो भाई, बात ऐसी है कि आपको एक चीज़ उठा देना है, जो Durga Saptashati के जैसे जो इतनी प्रचंड इतनी प्रचंड पाठ, इतनी प्रचंड पाठ होता है जिसमें व्यक्ति को क्या-क्या मिल सकता है वो कभी खुद कल्पना नहीं कर सकता। खुद अगर उसकी पाठ का विधि सही हो, उसकी भक्ति भाव में हो, उसको एक विशेष में वो पाठ किए, तो उसमें क्यों कवच दिया गया है? उसमें तो बहुत इतनी बड़ी पाठ है, उस उस पुस्तक पूजन से ही अपने शरीर में इतनी ऊर्जा उत्पन्न हो जाती है, तो बाकी और किसी चीज़ को आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ऐसे लगता है। उस पुस्तक को स्पर्श मात्र से ही अपने शरीर में एक सिहरण जागृत हो जाता है कि ये कवच, ये जो सारे पार्ट रहते हैं उसकी ऊर्जा कितनी होगी। तो इसके बाद भी आपको करने की क्या आवश्यकता पड़ रहा है? मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। ये जो ब्रह्मांड है, ये विभिन्न, ये दुनिया है, पृथ्वी है, सब कुछ है, जहाँ पे आप कर रहे हैं उस एरिया में भी विभिन्न प्रकार की डायमेंशन के एनर्जी रहते हैं, को विभिन्न प्रकार के आयाम के एनर्जी रहते हैं। उसमें आप अपना एक सकारात्मक चीज़ को देखें, नकारात्मक चीज़ को देखें, किसी भी प्रकार की चीज़ को देखें। आप ये बात जानते हैं कि ये कलयुग है। किसी का घर का अगर नया छत का लंटर कोई, कोई, कोई ढलाई गिरता है, कुछ भी होता है, तो दूसरे का छाती जलने लगता है, यानी दूसरे का सीना जलने लगता है। मैं एक जीवन का एग्जाम्पल दे रहा हूँ। आपका घर में अगर आपका घर का मकान बन रहा है तो आसपास में कुछ लोग हैं जो कि बहुत सारे काम करते होंगे, अभी तक उन्होंने मकान बना नहीं पाया है, तो सर्वप्रथम ईर्ष्या वही करेंगे, वो ये कहेंगे ये इतने पैसा कहाँ से लाया। भले ही आप कहीं पे कुछ भी करके मेहनत करके पैसा ला रहे हो, यही चीज़ होता है। तो ये विभिन्न प्रकार की शक्तियों के बीच में भी यही चीज़ होता है। आप इस बात को समझिए। हर वक्त आपके साथ, हर वक्त आपके परिस्थिति आपके सा, सा, सामने या फिर आपके आसपास हर वक्त महाशक्ति होंगे, ये कोई बात का नहीं है। विभिन्न प्रकार की ऐसे नीच कोटि की योनियों से होती है जो कि आपको डिस्टर्ब करने के लिए आ सकती हैं। तो माता को माँ माँ जो होती है वो क्या होती है, माँ माँ क्या आप जब आपके सामने जो भगवती आके खड़ी होंगी आपको रक्षा करने के लिए, आप में इतनी समर्थ है आप उनकी ऊर्जा को संभाल पाओगे? मुझे कहने का मतलब जब आप इनिशियली पाठ कर रहे हो, आप एक मिनट रुकिए, कोई बुला रहे हैं, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट रुकिए। संभल पाएंगे क्या? नहीं संभल पाएंगे। तो ये चीज़ होता है कि जब आप कुछ पाठ करते हो, जब आपकी जब कुछ भगवती की जब आपको कृपा अगर आएगी, उनकी सर, उनकी जो है आशीर्वाद आप संभाल पा, मतलब उनकी जो एक एक अनुभूति होती है वो संभल नहीं पाओगे। तो ये उस चीज़ में क्या होता है कि आपको एक कवच के रूप में उनकी जो आशीर्वाद के रूप में सारे देवियों का आशीर्वाद के रूप में दिया जाता है, ताकि आपको कोई समस्या ना हो, आपकी कोई समस्या ना हो, आप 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 निर्विघ्न रूप से वो पाठ को कर पाए। वैसे ही मृत्युंजय कवच है, वैसे ही शिव कवच है। तो मृत्युंजय स्तोत्र की साधना से पहले पूर्व भी आपका जो है मृत्युंजय कवच का पाठ करना आवश्यक पड़ जाता है। रुद्र साधना करने से पहले भी रुद्र कवच है, ठीक है, वो किसी एक दूसरे दिन बताऊंगा, उसके बारे में रहस्य उजागर करने के लिए अभी तक मुझे अनुमति नहीं मिला है, डेढ़ साल से लगा हुआ हूँ। वो दुर्वासाकृत रुद्र कवच है, वो अत्यंत प्रचंड है, उसकी वेग संभालने के लिए भी आपको कुछ मंत्र जाप करना पड़ता है, इतनी वो पावरफुल है, इतनी शक्ति है। हम उसको विभिन्न प्रकार के प्रयोग जानते हैं, पर बहुत सारे चीज़ को इस प्रकार से पब्लिकली बोलना संभव पर नहीं है, आप इस बात को समझिए। तो एक शरीर की रक्षा करने के लिए, एक ऊर्जा को रक्षा करने के लिए माता रानी ने खुद ये व्यवस्था कर चुकी हैं। माता रानी ये व्यवस्था उन उन, उन जिन जिस जिस भक्त ने इस मंत्र जाप को किया होगा, कुछ किया होगा, उनको पता है कि माता रानी हर चीज़ को समझती हैं, तो इसीलिए उन्होंने ये व्यवस्था कर दी है। तो आप बहुत सारे लोग करते हैं माँ तो माँ है, हम कवच नहीं लगाएंगे हैं तो हमें क्या हो जाएगा। देखो इस तरह से हमारे पास केस आते हैं, आप कवच नहीं लगाते हो, कोई आपकी एनर्जी में कोई, कोई आपकी चक्रों में कोई दूसरे दूसरे प्रकार की एनर्जी जो है मिक्स होती है, उसके बाद आपको ये प्रॉब्लम वो प्रॉब्लम, फिर किसी बाबा के पास जाते हो, वो बाबा दस हज़ार पंद्रह हज़ार बीस हज़ार लेते हैं, आपको जो भली बात कहता हूँ कि आप कुछ पाठ कर लो आपको सुरक्षा होगी, तो आप नहीं करते हो, लेकिन आपके पास बहुत सारे पैसा है तो आप विभिन्न लोगों को जाके बांटते हो, इसमें आपकी ही खुशी है अगर आप, आप पैसा उड़ाना चाहते हो तो पहले से व्यवस्था है, इसलिए ये तर्क लेके ना आए, ये मूर्खों वाली तर्क नहीं लेके आए कि हम तो इनकी उपासना कर रहे हैं, क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। एक दिशा निर्धारित होता है, एक नियम होता है। किसी साधना में कहूँगा कि आप पूर्व की दिशा की तरफ करो, लेकिन आप ये साधना लेके के दक्षिण की दिशा की तरफ करो। हर चीज़ की एक, एक देखो, मैं ये कोई बंधन नहीं बना रहा हूँ, ये आपको समझा रहा हूँ कि ये चीज़ है, जिसके घर में दिशा नहीं हो, जिसके घर में पूजा रूम एक दूसरे दिशा में, वो क्या करेगा? वो भगवान को भी पता है, लेकिन कोई आपको कोई चीज़ बता रहा है कि ये नियम है, उस नियम को तोड़ के दूसरा चीज़ करने की आवश्यकता ही नहीं है भाई, ठीक है ना। तो Kavach Path इस प्रकार से, कवच एक सुरक्षा घेरा होता है, कवच आपकी ऊर्जा को रक्षा करने के लिए होती है, कवच आपकी तत्वों की रक्षा करने के लिए होती है, कवच आपकी एनर्जी को रक्षा करने के लिए होती है। तो ये जो चीज़ होता है, कवच आपको बहुत बहुत बढ़िया सुरक्षा प्रदान करेंगी अगर आप कवच को पूरी तरह से आप जो है वो पाठ करेंगे। मैं आपको बताऊंगा बाद में कभी दूसरे वीडियो में, ये चलेगा, प्रथम भाग है तो ये सीरीज चलेगा। तो दूसरी बात है, कब कब पढ़ें Kavach Path, कब करें Kavach Path. बहुत परिस्थिति में किया जा सकता है। एक तो आपको किसी प्रकार की भय है, उस स्थान का भय है, उस साधना का भय है कि साधना में कोई विघ्न डाल सकता है, तो आप Kavach Path का अवश्य ही करें, ठीक है, Kavach Path अवश्य करें। तीसरी तीसरी चीज़ है, अब जब आपको कोई आपको ने आपको सुरक्षा करना है, कहीं पे आप जा रहे हैं, कहीं पे बाहर जा रहे हैं, तो Kavach Path अवश्य ही करें। ये आपके लिए बहुत अच्छा, बहुत अच्छा है। जैसे पंचमुखी हनुमान कवच बहुत शक्तिशाली है। अगर पंचमुखी हनुमान का कवच का अगर आप साल भर में कोई साधना करते हैं, बड़ी साधना, आपको साल भर तक कोई दूसरा कवच नहीं करना होगा। बहुत बहुत उच्च कोटि की मतलब कवच का साधना है वो, पर उसमें थोड़ा नियम मानना होता है। जिस महीना आप 21 दिन करेंगे, 11 दिन करेंगे, उसमें पूरा एकदम ब्रह्मचर्य पालन करके थोड़ा एकांत में रह के उसको जागृत करना पड़ेगा, क्योंकि वो कवच बहुत प्रचंड है। मैं आपको बता देता हूँ, उस पंचमुखी पंचमुखी हनुमान कवच को इतना हल्का ना समझिए कि हाँ ऐसे पढ़ के चले गए वैसे भूत प्रेत, नहीं, वो बहुत प्रकार बहुत शक्तिशाली कवच है, बहुत शक्तिशाली कवच है। तो इस प्रकार से इसकी इसी परिस्थिति में आप पढ़, पढ़ सकते हैं।
आपको अगर लगता है कि ये कवच आपको पढ़ने से रात को सपनों में कोई गलत चीज़ आते हैं और आपको गलत सपने आते हैं, तो उस सपनों रक्षा से भी आप Kavach Path कर सकते हैं। और Kavach Path हर परिस्थिति में किया जा सकता है। और दूसरी चीज़ है, जब आप कोई साधना कर रहे हो उससे पहले Kavach Path करो, जिसके पाठ के अंतर्गत है, जैसे सप्तशती हो गया, फिर मृत्युंजय बाबा का है, उसके पाठ अंतर्गत है। देखो क्लैरिटी है, Durga Saptashati में पूरा क्लैरिटी बता दिया गया है कि बाबू तुमको इस इस चीज़ को करना है, यही करोगे तो तुम्हें बहुत आ, आराम से वो चीज़ होगा। क्योंकि वो पाठ ऐसा है, उसमें विघ्न कैसे ना, क्योंकि वो बहुत बड़ा पाठ है, आप उसको इतना आराम, मैं इसीलिए हमेशा कहता हूँ कि Durga Saptashati की जो पाठ है, आप कोई उसको पूरा एक गुरु से उसको अच्छी तरह से जानकर ही करना चाहिए। इसमें कोई डराने वाली बात नहीं है। और मैं डरा दूंगा तो थोड़ी आप ना डर जाओगे, आप तो खुद अपने आप में एक एक गुरु बन के बैठे हो। तो थोड़ा सा ज्ञान हो गया तो खुद आप अपने मोहल्ले में कहते जाओगे कि अपने एरिया में कहते जाओ कि ये देखो मेरे को Durga Saptashati पाठ है, अब मुझे गुरु पद भी दे दो, मुझे सब पूछो मैं बता दूंगा, भले ही आपको उसके बारे में कुछ आता नहीं हो। तो ये बात चीज़ हो कि आप दूसरों के सामने कुछ प्रदर्शित कर रहे हो कि मुझे इतना बड़ा ज्ञान है। देखिए जो जो मट, जो जो मटका होता है, जो हांडी होता है, वो जब खाली रहता है उसमें टन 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 उसको सब बजाते हैं। साउथ में तो उसको उसको म्यूजिक के अंदर भी उसको कंपोज करते हैं, उसको बजा बजा के। लेकिन उसमें जो पानी भर जाता है, उस घड़े में पानी भर जाता है तो उसके अंदर से साउंड नहीं आता। तब यहाँ पे हमारे एक बात कहते हैं कि फोम्पा माठियारो शब्दों बेसी, इसका मतलब यही होता है जो अंदर से खाली होता है डब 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 करता है। ओरिजिनल जिसके पास टैलेंट होता है, ओरिजिनल जिसके पास साधना शक्ति होता है, वो चुप बैठता है, वो अपने काम से काम मतलब रखता है, उसको दुनियादारी से कोई लेना देना नहीं है। जितना अब हम भाई कितना बना सकते हैं, 600-700 वीडियो बना लिए, और हम तो ऐसा नहीं कि एक वीडियो को 10 बार छापेंगे। क्या होता है, पूजा पाठ करने के बाद उबासी आती है, number one video. Number two video, पूजा पाठ करने से थोड़ी उबासी आती है, ये नंबर टू हो गया। नंबर थ्री हो गया, वास्तव में क्या पूजा पाठ करने से उबासी आती है, नंबर चार वीडियो हो गया। नंबर पाँच वीडियो हो गया, क्या हो आपको भी पूजा पाठ करते समय उबासी आता है तो हो जाओ सावधान, ये छः नंबर है। सात नंबर हो गया, अगर पूजा पाठ करते समय उबासी आती है तो सर्वनाश हो सकता है, आठ नंबर। तो एक एक वीडियो को कभी अनजाने में एक दो बार बना सकते हैं वास्तव में उसी चीज़ को नए नए सब्सक्राइबर को बोलने के लिए, लेकिन एक वीडियो को दस बार देना और ऊपर से कहना कि हम आध्यात्म को फैला रहे हैं, ये मूर्खता वाली बात है। कोई गरुड़ पुराण का चीज़ दे रहा है, कुछ पुराण का चीज़ दे रहा है, वो ठीक है, कोई किसी पुराण का चीज़ दे रहा है, लेकिन यही चीज़ को कि क्या होता है जब पितृ रुष्ट होते हैं एक बार, दूसरी नंबर वीडियो बनता है, पितृ जब रुष्ट होते हैं तो तुम्हारा क्या गलत हो सकता है, दो बार कैसे शांत करे अपने पितृ को। यही प्रकार की तामसा से दुनिया भरा पड़ा हुआ है। खैर हमें कुछ लेना देना नहीं है भाई उस विषय में, क्योंकि आपको जैसा पसंद है आप देखो, हमारा क्या जाता है, हम आते हैं हमारे काम करने के लिए, ठीक है ना। तो बात को समझो। तो यही कवच का जो पाठ होता है, इस Kavach Path को आप अवश्य ही करने की प्रयास करें। और कवच का Kavach Path जो हो गया कब पढ़ें और इसको कैसे पढ़ेंगे मैं बता देता हूँ। देखो कैसे पढ़ेंगे बताऊंगा, एक दूसरे एक वीडियो में बनाऊंगा, भाग टू में बढ़ा मतलब बताऊंगा। और इसमें एक बात जान लीजिए कि Kavach Path जब आप करते हो, Kavach Path करने से पहले आपके अंदर ये भक्ति और ये समर्पण आना चाहिए कि ये Kavach Path पूर्णतः काम करेगा। ऐसा नहीं कि Kavach Path आप कर देते हो और Kavach Path पाठ करके भी आपके मन में कोई शांति नहीं है कि अरे मेरे को वास्तव में हनुमान जी रक्षा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, अरे मुझे कुछ होगा तो नहीं ना, ऐसे करके सोचने से ना वो कवच खंडित हो जाता है। मैं सत्य बोलता हूँ। अगर देखो ऐसा नहीं, मैं आपको बताऊंगा, आप एक माँ दुर्गा माता की कवच को आप पाठ करते हो, दुर्गा माता का कवच को माता सब मतलब सब, सब Durga Saptashati का कवच का पाठ करते हो, वहाँ पे कह सकते हो जो है चंडी कवच का पाठ करते हो, फिर जो भक्त माता की डेली उपासना करता है उसको सुबह उठ के आप गलत भाषा बोलते हो, उनको कुछ गलत कर गलत उसके नाम मतलब कुछ भी बोलते हो, उसका ऐसा हो वैसा, तो मैं आपको गारंटी लिख के दे सकता हूँ, अगर आप एक करोड़ भी दुर्गा कवच चंडी कवच का पाठ कर दे हुए आपको कोई भी प-, दो परसेंट तीन परसेंट चार परसेंट भी आपकी सुरक्षा नहीं होगी। मैं सत्य बोलता हूँ, लिख के देता हूँ, पूरा डंके चोट पर लिख के देता हूँ, क्योंकि माँ जगत जननी है। भले ही आप उनको ज़्यादा सेवा कर रहे हो, आप डेली उनको खीर पूरी लड्डू सब कुछ दे रहे हो, लाइक करते रहना भाई लोग, दे रहे हो, पर आप एक बात को समझ लेना, माँ को केवल भाव प्यारा है, केवल भाव चाहिए उनको। ये बाकी जो अरे जो ब्रह्मा जो पूरी दुनिया को देती है, जो माँ आदि शक्ति है, उनको तुम क्या दे सकते हो? सर्वप्रथम यही बात बताओ, वो पूरी दुनिया पूरी ब्रह्मांड को लालन पालन कर रही है, माँ जगत को लालन पालन कर रही है, संसार को लालन पालन कर रही है, ये दुनिया को लालन, तो तुम क्या उन माता को क्या दे सकते हो? माँ पराशक्ति को क्या दे सकते हो तुम? तुम ललिता अम्बा को जाके बोलोगे कि माँ मुझे आपको आज खीर चढ़ाना है, मैं तो सारे भक्त, अरे तुम क्या दोगे, वो खीर का सागर बना देंगे वो, क्या क्या सोच रहे हो तुम लोग? तो इस प्रकार से मूर्खता में ना रहो। देखो थोड़ा ज्ञानी बनो, अच्छे अच्छे साधना करो, नीच कोटि की साधना मत करो, महाशक्ति की उपासना करो, तब जाके जीवन में ज्ञान खुलेगा। अगर मैं तो यही सोचता हूँ, अगर आप नीच तरफ की अगर जाओगे तो आपकी बुद्धि और विवेक भी नीचता की तरफ जाएगी। इसीलिए हर तरफ मुंह मारने की आवश्यकता नहीं है। एक साधना करो, उसके रिलेटेड Kavach Path करो। जैसे हनुमान साधना कर रहे हैं तो हनुमान साधना Kavach Path करिए, उसमें से आपकी उन्नति होगी। हैं, अगर आप ठीक से भाव में करते हो, ये भी मैं इसीलिए कहता हूँ उन्नति हो सकता है, इसीलिए इसलिए कह रहा हूँ। कुछ लोग हनुमान जी के पाठ करेंगे, बोलेंगे अब तो हनुमान जी ये दे दो वो, ऐसा नहीं होता भाई। मुझे भी छः सात साल लगे थे हनुमान जी की कृपा प्राप्त करने के लिए, क्योंकि मैं इसीलिए पढ़ता था मेरी चालीसा पाठ हो जाए तो मेरे को मेरे एग्ज़ाम क्लियर हो जाएंगे, मेरे को अच्छे चीज़ होगा, मेरे को वो चीज़ होगा, ऐसे चीज़ होगा। ऐसा नहीं मेरे भाई, ऐसा नहीं।
ऐसा नहीं। आपको समझना पड़ेगा कि ये क्यों होता है, ये प्रकृति क्यों खेल रचती है आपके साथ। देखो, मैं आपको एक बात बताता हूँ, इस यूट्यूब में मेरे से करोड़ों गुना, मेरे से करोड़ों गुना भी ऐसे ज्ञानी व्यक्ति बैठे हैं, मेरे से करोड़ों गुना। मैं, आप हर किसी को फॉलो कर सकते लीजिए, पर मैं कहूँगा कि विचलित ना होइए, भ्रमित ना होइए। जैसी आपकी इच्छा है, बुद्धि है, उस हिसाब से आप उस चीज़ को समझ कर करिए। अभी मैं आपको बोलूँगा हनुमान जी का, मैंने, आपने कभी देखा है, मैंने बहुत सारे लोग तो ऐसे वीडियो बनाते हैं कि हरि हरि सबसे शक्तिमान है या फिर महादेव सबसे शक्तिमान। ये मूर्खता वाली बात होते हैं। जो हरि और हर में पार्थक्य देख रहे हैं, अलग देख रहे हैं, उनको क्या क्या समझे हम आध्यात्मिक जगत में वो हैं, क्या समझे, क्या समझ सकते हैं कि आप, आप, आप खुद ही बताओ। आप एक जानते हो कि आप सबको जानते हो। बहुत, मेरे तो भाई, मैंने तो इतने पुराण पाठ नहीं किए, मैंने तो मेरे, मेरे जीवन तो पूरी उच्च कोटि की एक गूढ़ रहस्य साधना में अभी तक गया है। मैं, मैं, मैं आपको एक बात बताऊं, जिस प्रकार से, जिस प्रकार से ये साधनाएं चीज़ होती है, वहाँ तक आपकी सोच नहीं जाएगी जहाँ तक रुद्र साधना की लेवल है, वहाँ तक आपकी सोच भी नहीं जा सकती। रुद्र साधना की इतने सारे चरण है, आप नहीं जानते। रुद्र की तत्वों को जानने के लिए ना, देखो कोई अपने पिता को जैसे समझ नहीं सकता ना, पिता को आप कैसे डिफाइन करोगे? एक जो अपने जो पिता होते हैं, आप उनकी क्या गुण वर्णन करोगे? क्या आप, आ, उन्होंने आपको सब कुछ दिया, घर दिया, सब कुछ दिया, सम्मान दिया, सब दिया। पिता पिता होते हैं, तो उनके बारे में पूरी वर्णन करना एक मूर्खता वाली बात होगी। इसलिए मुझे बहुत सारे लोग बताते हैं कि तुम महादेव की रहस्य, भाई मैं महादेव की रहस्य कैसे उजागर करूँगा भाई? एक सेवक की कितनी कितनी शक्ति की मैं महादेव की रहस्य को कैसे उजागर करूंगा? मैं मैं बोल सकता हूं वो है। इसलिए बहुत सारे लोग आके मुझे बोलते हैं आप रुद्र साधना की सारे लेबल दे दो, हम कर लेंगे, तुम में इतनी शक्ति है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ तुम्हें, तुम्हें बहुत शक्ति होगी, पर तुम्हें इतनी शक्ति है कि सारे लेबल दे दो कर देंगे, ऐसे नहीं। रुद्र साधना की लेवल खुद महारुद्र खोलते हैं और कोई नहीं खोल सकता। एक के बाद एक कौन सी साधना करना है वो महारुद्र ही बताएंगे और कोई नहीं बता सकता। बहुत सारे लोग हमें बार बार मेल करते थे, आचार्य जी आपका पहले वीडियो 20-25 मिनट करके आता था, अब आप वीडियो नहीं बनाते हैं। अब लो 20 मिनट का वीडियो देखूंगा इसमें ए, किसने, और जिस किसी ने भी ये लास्ट तक ये वीडियो पूरा सुना है वो कमेंट करके बताए हमने पूरा वीडियो सुना है, हमें अच्छा लगा। मैं जानूंगा कि आप कुछ समझ रहे हैं, वरना अब आप ही समझाओ। मैं कितने हमारे मैं गिने चुने कुछ ऐसे यूट्यूबर हैं, जो यूट्यूबर नहीं बोलूँगा, कुछ ऐसे साधक हैं जो इस प्रकार से यूट्यूब में वीडियो बनाते हैं, जिन्होंने 700, 800, हज़ार वीडियो दे दिए, हज़ार वीडियो दे दिए, सब कुछ दे दिए, फिर भी लोग समझ नहीं रहे हैं, उस चीज़ को जान नहीं पा रहे हैं, वो क्या करेंगे? हम भी ऐसा तो नहीं कि जैसे मैंने आपको बताया कि एक वीडियो का टाइटल थंबनेल मैनिपुलेट करके सौ बार वीडियो बनाए, ऐसे हमारा नहीं होता है भाई। एक दो तीन बार याद नहीं है हो गया, या फिर जानबूझकर हो गया, चलो ये वीडियो नहीं इसको दोबारा नए सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर आए हैं उसको करते हैं, तो ये बात अलग है। पर हम बिना कुछ सोचे समझे एक ही वीडियो को सौ सौ बार बनाना, ये मूर्खता वाली बात है भाई। ये आध्यात्म नहीं, एक व्यापार को मैं समझूंगा, ये व्यापार ही हो रहा है। यही यही चीज़ होता है। देखो, हर चीज़ करने के लिए थोड़ा समय आवश्यकता होती है, हर चीज़ जानने के लिए, हर चीज़ को करने के लिए एक समय होता है। समय के हिसाब से आप करेंगे, समय के हिसाब से आपको आगे बढ़ना भी पड़ेगा। पर जो वास्तविक जो सत्यता है, उस सत्यता को आप समझे कि ऐसे साधनाएं होती हैं, ऐसे पूजा पाठ होती हैं, ऐसे सब कुछ होता है, ऐसे कवच लगाया जाता है। ये kavach path rahasya, ये kavach path rahasya ये प्रथम भाग है। ए, खोल के रख दिया मैंने सारे कवच के बारे में चीज़। अब मैं आपको अब अब बहुत सारे ज्ञानियों को तो कम नहीं है, मार्केट में बहुत सारे पुस्तक मिलता है, उस पुस्तक को थोड़ा समय निकाल के एक एक दो घंटा पढ़ के किसी को टारगेट करके क्वेश्चन करने के लिए बहुत सारे लोग पड़े रहते हैं। अच्छा, इसके अध्याय नंबर तीन श्लोक नंबर चार ऐसे में लिखा है, आप इसको वर्णना कर सकते हैं। नहीं, तुम तुम्हारे पिताजी को पूछो जिन्होंने तुम्हें ये सब कुछ सिखाया है, क्योंकि तुम्हारे पिताजी के पास उस प्रकार की ज्ञान होगा, मेरे पास नहीं है। मेरे पास जितना है मैं बोल रहा हूँ, समझ रहे हो ना भाई इस बात को। इसीलिए समय के हिसाब से अपने आप को बदलो, के समय के हिसाब से अपने आप को बदलो, समझो, इस कॉन्सेप्ट में ना रहो कि ये तो ये है वो है सब। तुम्हारी खुद की रक्षा तुम्हें खुद करनी होगी। जब बड़ी चीज़ होगी तो महाशक्ति देखेंगे तुम्हारी रक्ष, तुम इतने सक्षम बन जाओ ना, तुम्हें किसी को क्यों आवश्यकता पड़े, तुम्हें महारुद्र सेवक की आवश्यकता क्यों पड़े भाई, क्यों पड़े तुम्हें इस सेवक की, सेवक का क्या आवश्यकता, भगवान का रहते हुए सेवक की क्या आवश्यकता है भाई। भगवान है, भगवान भगवान, हम तो भगवान को भीख मांग रहे हैं ना, हम तो ऐसा नहीं किसी को, हम हमारा कुछ भी होता है हम बाबा को बोलते हैं, बाबा ऐसी बात है ऐसी। देखो, देखो आप लोग जानते होंगे, आज तक जितने शत्रु किसी साठ साल सत्तर साल व्यक्ति के जीवन काल में अब तक आए होंगे, उतने शत्रु अभी मेरे इस, इस आधे उम्र उससे कई गुना जुदा शत्रु आ चुके हैं। शत्रु ऐसे थे जो मेरे प्राण के पीछे पड़े थे, शत्रु ऐसे थे जो मुझे सब कुछ बर्बाद करने। आप लोग समझे नहीं होंगे, उनकी जो, उनकी जो दशा अभी हो गई है वो, वो खुद ही पहचान नहीं पा रहे हैं कि उनकी दशा कैसी। क्यों पता है, मैं जब ऐसा चीज़ घटित होता है, मैं अपना, मैं किसी और को नहीं ये बोलता हूँ। जब, जब वो समय था हम किसी से बोलते, जब हम हमारा बहुत, जब, जब आठ दस साल साधना के बाद अगर हम अपनी समस्या को अगर हम सम, समाधान नहीं कर पाएंगे तो किसी दूसरे की समस्या को क्या समाधान कर पाएंगे।
पहली बात है। तो ये चीज़ ऐसा होता है कि हम अभी जो छोटी सी भी बात होती है, हम अपने इष्ट के समक्ष उनको प्रार्थना करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, उपासना करते हैं और हमारी सारी समस्या ठीक हो जाती है, बहुत जल्द ठीक हो जाती है। क्यों? क्योंकि इसमें हमारी भक्ति रहती है। इसलिए आप मुझे ये ना करो, आपके साथ हम देखो डाउट है वो पूछो, लेकिन कुछ कुछ लोग ऐसे ही करते हैं, आप तो भगवान जैसे हो, आपने क्या कर दिया, ये सब तेल वटर वाली काम ना करो। हमें इस बात का पसंद नहीं है, हमें इस बात बिल्कुल भी पसंद नहीं है। आपको जो समझ में आ रहा है उसी चीज़ को करिए। हमें, हम एक सेवक हैं, हमें ज़्यादा, मैंने आपको कभी दीक्षा नहीं, आप आपके बोलते हो गुरुजी, अब भी कुछ लोग बोलेंगे वो जानबूझकर, पर मुझे उसमें कोई ये नहीं आता है, कोई मुझे कोई ख़राब नहीं लगता, क्योंकि मैं उसको जब व्यक्ति उसको जब उसको इग्नोर करता है चीज़ को तो उसको कोई ये नहीं। आप देखो गुरुजी का शब्द, गुरु का शब्द बहुत पवित्र, बहुत परम होता है, ये बहुत सोच समझ कर करना। आज आप यहाँ पे गुरुजी करते हो, कल कोई भूत प्रेत ये, ये दूसरे चैनल में आप जाके उसको गुरुजी करोगे और किसी को चैनल गुरु, तो क्या हो गया आपके उद्देश्य? एक थाली में कभी ऐसा नहीं होता ना, एक थाली में आप गंदगी चीज़ को भी ये करो, उसी चीज़ को, जो जैसी आपको पसंद है वैसे करो। मेरे कहने का यही मतलब है। Kavach Path का रहस्य के साथ साथ मैंने आपको बहुत अच्छे चीज़ बताया है। अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को अवश्य ही आप सुनिए, शेयर करिए, चैनल को आगे बढ़ाने की प्रयास करिए। इसमें आपकी ही उन्नति होगी, क्योंकि हमें भी थोड़ा अच्छा लगेगा, नए लोग जुड़ेंगे, नए सवाल करेंगे तो वीडियो बनाएंगे। तो भाई एक सेवक से मैं, एक सेवक की इतनी ही चीज़ मैं आपको दे सकता हूँ, मेरे में जो ज्ञान है। बाकी मैं आने वाले समय में बनाऊंगा कि Kavach Path कैसे करें और कैसे लगाएं, ठीक है। Kavach Path कैसे करें, कैसे लगाएं, ठीक है। तो आप लोगों ने पूरी वीडियो सुना है तो कमेंट करके बताइए कि हमने पूरी वीडियो सुना है और अच्छा लगा। और एक बात मैं आपको कहता हूँ, वो वाला दिन गया कि आप कमेंट में कुछ बोलते हो आपको रिप्लाई दिया जाएगा। अब हमारा स्टेट पॉलिसी है, मुंह से एक शब्द गलत निकला उसको ब्लॉक करो। मैंने अपने जो है अपने इसको सबको जो बता भी दिया है, मुंह से कोई एक शब्द निकलता है तो उसको ब्लॉक करो, इमीडिएटली ब्लॉक करो, उसको कोई ये करने की आवश्यकता नहीं है। अब एकदम उसको पूरा ब्लॉक, उसको दोबारा सवाल उसका कुछ सुनना ही नहीं है, चाहे क्यों कोई भी हो। एक एक पूरी तरह से हमने सोच लिया है, कोई भी थोड़ा सा उल्टा सवाल करेगा वो कितना ही क्लोज व्यक्ति है उसको ब्लॉक मारा जाए। हमने जो करना था कर लिया। 700-800 वीडियो में हर हर कमेंट में ऐसे समय था, मैंने एक एक कमेंट को मैंने समझाया है, एक एक कमेंट को मैंने समझाया है कि ऐसा है वैसा है। तो ये देखो अब वो दिन गया कि ऐसा।